Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर जो कि एग्जाम से पहले हमें जानना ज़रूरी है कि हमारा economics का एग्जाम इतना अच्छा जाने के बाद, पूरे क्वेश्चंस करने के बाद भी मार्क्स पूरे क्यों नहीं आते, तो कहाँ हम गलती कर जाते हैं जिसकी वजह से मार्क्स नहीं आते। इस समय पर इतने टेस्ट पेपर चेक करने के बाद पता चल चुका है कि कहाँ आप लोग गलती कर जाते हो और अगर वो गलती नहीं करो तो टीचर आपको पूरे मार्क्स देगी। तो कौन कौन सी गलती है? तो सबसे पहली गलती क्या है गाइस, प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन की मैं बात अगर करूँ तो मैं ये नहीं कह रही कि बहुत सुंदर सुंदर आपको लिखना है, मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ कि पैराग्राफ फॉर्म में आपको क्वेश्चन आंसर नहीं करने। यानी कि ये जो पैराग्राफ फॉर्म था ना, ये बहुत पहले चलता था। आज की डेट में ये कहा जाता है कि सिर्फ पॉइंट वाइज आपको आंसर अपना प्रेजेंट करना है। आपने आज ही मेरी अपने एक स्टूडेंट से कन्वर्सेशन हुई जिसमें वो मुझे बोलता कि क्या कहते हैं मैम, मैंने इतना बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी है इस पैराग्राफ में, आप पढ़ो तो सही। अब भाई मुझे नहीं है पूरे इतने पैराग्राफ को पढ़ने में इंटरेस्ट, आई वांट कि क्या इंटरेस्टिंग बात लिखी है, आप उसे हेडिंग में तो दे दो कम से कम। अगर हेडिंग में दे दोगे तो हो सकता है टीचर का इंटरेस्ट बन जाए, बट इस लाइन में आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात और बहुत अच्छी लिखी थी, किसी को इंटरेस्ट नहीं होगा और ना किसी को पता चलेगा पैराग्राफ फॉर्म में पढ़ने पर। तो इसलिए जब भी आप क्वेश्चन आंसर प्रेजेंट करो, ट्राई कि उसे पॉइंट वाइज ही करो। आपका जितने मार्क्स का क्वेश्चन है एटलीस्ट उतना पॉइंट या उससे एक ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन जितने मार्क्स का क्वेश्चन है, अगर फोर मार्क्स का क्वेश्चन है तो फोर पॉइंट्स तो आपको लिखने हैं। और आप जो भी पॉइंट्स लिखते हो विद हेडिंग, यानी कि विद हेडिंग का मतलब क्या है, यानी कि अगर आपने फर्स्ट पॉइंट लिखा तो वो किस बारे में है पहले आप वो लिखोगे। जैसे मैं एक अगर बात करूं ग्रोथ इन जीडीपी, तो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया ग्रोथ इन जीडीपी। अब इसकी एक्सप्लेनेशन आएगी। तो आपका पॉइंट इस तरीके से होना चाहिए कि वो हाईलाइटेड हो, टीचर को प्रॉपर पता चले कि आप इस तो, मतलब इस पॉइंट में कहना क्या चाहते हो। अदरवाइज आपने यही चीज़ पैराग्राफ फॉर्म में लिखी होगी, नहीं पता चलती। तो फर्स्ट थिंग जो आपको आज से अपनी प्रैक्टिस में चेंज करनी है वो ये कि आपको पॉइंट वाइज प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। सेकंड गाइज, सेकंड हम लोग किस चीज़ में अपने economics में मार खा जाते हैं कि हम बड़े ना हल्के वर्ड यूज़ करते हैं। देखो जब आप economics का पेपर देते हो ना तो आपको इकोनॉमी से रिलेटेड वर्ड, जीडीपी, और अगर आप class 11 की बात करोगे तो उसमें जो वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं जैसे कि एम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी, पॉपुलेशन, यानी कि जो इकोनॉमी से रिलेटेड वर्ड है उनको यूज़ करना है। आप अगर पीपल एक वर्ड यूज़ करना, ठीक है, और एक पॉपुलेशन यूज़ करना, दोनों में फ़र्क है, तो हमें पॉपुलेशन यूज़ करना है वर्ड। तो यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ कि economics के एग्जाम में ट्राई करो कि economics से रिलेटेड वर्ड को यूज़ किया जाए जो आपने पढ़े हैं। इसलिए आपको अपने बुक में एक बार रीडिंग की बहुत ज़रूरत है कि किस तरीके से आंसर को प्रेजेंट किया जाता है, कौन-कौन से वर्ड्स जो हमारे बहुत ज़्यादा कॉमन है economics में जो यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि इकॉनमी वर्ड, ठीक है। तो ये वर्ड हम लोगों को यूज़ करना चाहिए, पॉपुलेशन वर्ड यूज़ करना चाहिए, और जो आपका चैप्टर है उससे रिलेटेड वर्ड्स आपको अपने आंसर में यूज़ करने चाहिए। तो अगर आप पीपल यूज़ करोगे तो मतलब इतना ज़्यादा मैटर नहीं करेगा कि क्या लिखा है, बस पीपल लिख दे, लेकिन पॉपुलेशन एक इकॉनमी को दर्शाता है, तो आपको वैसे वर्ड यूज़ करने Economics के पेपर में। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। तो एक बार ज़रूर रीडिंग करना Economics के कि भाई कौन-कौन से वर्ड हैं जो हाईलाइटेड है, जो यूज़ कर सकते हैं हम अपने आंसर्स में, ठीक है। थर्ड थिंग गाइस जो हमें काम करने की ज़रूरत है वो ये है कि आपका आंसर जो भी आप देते हो, कई बार, अ, पूरी कहानी लिखी होती है बट जो चीज़ पूछी गई है वो नहीं लिखी। तो, अ, काफ़ी सारे मतलब मैंने जब आंसर्स चेक करे तो उसमें ये चीज़ देखी कि भाई बहुत सारी चीज़ें लिख दी लेकिन बहुत सारी चीज़ों की वहाँ नीड नहीं है। तो आप कहानी लिखने पर विश्वास मत रखो, पॉइंट जो लिख रहे हो सबसे पहला उस पॉइंट की एक्सप्लेनेशन अच्छी होनी चाहिए, यानी कि सिर्फ एक लाइन में एक्सप्लेन करना एक्सप्लेनेशन नहीं कहलाती, दो लाइन तो कम से कम लिखो उसके बारे में कि आखिर कहना क्या चाहते हो। तो इसलिए एक्सप्लेनेशन सही होनी चाहिए और क्वेश्चन से रिलेटेड होनी चाहिए। कोई भी कहानी किसी के भी बारे में लिख देना सॉल्यूशन नहीं होता है। तो जैसे कई बार मैंने जैसे पेपर चेक किया तो उसमें जो पॉइंट था वो ठीक है, उसके बारे में एक लाइन लिख दी पॉइंट के बारे में, उसके बाद अलग ही नई कहानी स्टार्ट हो रखी है जो उस क्वेश्चन से रिलेटेड ही नहीं है। तो ऐसी गलती मत करो, इससे आपका पेपर ख़राब होता है, आपके मार्क्स कटते हैं। अगर आपको नहीं आता तो आप उतना लिख सकते हो, लेकिन उसके अलावा फालतू चीज़ें मत लिखो जो क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है। और क्वेश्चन से रिलेटेड आंसर देने की कोशिश करो कि कैसे आप लाइंस बना सकते हो related to that particular point, ठीक है। अगर जीडीपी के बारे में बात हो रही है, ग्रोथ के बारे में बात हो रही है, पॉपुलेशन की बात हो रही है, पॉवर्टी की, एम्प्लॉयमेंट की, तो हमारे पास कौन सी लाइन है, हमें उस क्वेश्चन से रिलेटेड कौन सा पॉइंट है जो दिमाग में आ रहा है, तो वही लिखना है। फालतू की चीज़ों से अपने आंसर्स को नहीं भरना, इस पर भी ध्यान रखना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मैंने टेस्ट, अ, चेक करते वक्त नोट करी कि ये इनकी वजह से आपका पेपर बहुत ख़राब भी, अ, जाता है। मतलब आप अच्छा करके आते हो आपकी तरफ से, लेकिन टीचर मार्क्स नहीं देती। फोर्थ चीज़ गाइस जो मैं आप लोगों के साथ बताना चाहती हूँ कि हर एक, अ, जो भी नेक्स्ट आंसर आप चेंज करते हो, क्योंकि ये एक थ्योरी पेपर है, ठीक है, तो प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है। तो आंसर वन के बाद, जैसे आंसर वन के बाद एटलीस्ट अगर आपका आंसर वन ख़त्म हो गया है, एक से दो लाइन छोड़ने के बाद ही आंसर टू स्टार्ट करो। एकदम साथ में आंसर टू भिच्चम भिच्चम मत करो, कंजूसी यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है लाइन बचाकर, इसलिए एक या दो लाइन का स्पेस देकर तभी नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करो। तो इस चीज़ पर खास कर ध्यान रखना, नीट एंड क्लीन आपका पेपर होना चाहिए। जितना सिंक्रोनाइज होगा लाइक सीरियल वाइज होगा, उतना ज़्यादा इंप्रेशन टीचर पर अच्छा जाता है। तो गाइज इस चीज़ पर पर्टिकुलरली आपको ध्यान देना है अपने Economics का पेपर करते वक्त। अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, आईडी है Tabita Massey। और अगर वीडियो पसंद आई है, समझ आई है, तो इसको आप अपने एग्जाम में ज़रूर अमल करना है और लाइक करते हुए जाना है। Thank you.